हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सबों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में लोग बात करेंगे झारखंड के पॉलिटेक्निक ऑनलाइन फॉर्म के बारे में। आप सभी को पता है कि झारखंड में जो है ऑनलाइन पॉलिटेक्निक का फॉर्म जो है ऑनलाइन फिलअप किया जा रहा है, जो कि फरवरी से स्टार्ट हो चुका है और आपका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट जो है 10 अप्रैल तक है। इस वीडियो में हम आपको सभी चीज़ें जो है क्लियर करेंगे। इसमें आपका एज लिमिट कितना होना चाहिए, कितना से कितना एज मांगा गया है, या फिर आपका क्वालिफिकेशन कितना होना चाहिए, सभी चीज़ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। सब आपके जो है सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं Jharkhand Polytechnic online form 2023, ठीक है। यहाँ पर हमने जो है सबसे पहले लिख दिया है अप्लाई स्टार्ट डेट, आपका जो है फॉर्म कब से स्टार्ट हो चुका है ऑनलाइन अप्लाई होना। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 27 फरवरी 2023 से जो है ये ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो चुका है, जो कि आप सभी लोग अच्छे से जानते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है आपका अप्लाई लास्ट डेट, आपका जो है लास्ट डेट कब है और ज़्यादा दिन तक है नहीं, आपका जो डेट है लास्ट डेट वो यहाँ पे देख सकते हैं 10 अप्रैल 2023 तक। 10 अप्रैल 2023 तक आपको जो है इस फॉर्म को फिलअप कर देना है। इसके बाद जो है आप लोग इस फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर जो है नोटिस में आपका एग्जाम डेट भी दे दिया है, आपका जो है इसमें एग्जाम कब होगा। एग्जाम डेट में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 30 अप्रैल 2023 को जो है आपका एग्जाम हो जाएगा। यहाँ तक हो गया आपका डेट क्लियर। इसमें जो है काफ़ी लोगों को अब डाउट है कि कौन-कौन लोग इसको भर सकते हैं। कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो मैट्रिक दे चुके हैं और कई सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो अभी मैट्रिक दिए हैं पर उनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, जो कि 2023 में अभी कल परसों एग्जाम हो चुका है। वो लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं या नहीं, या फिर एज कितना मांगा गया है। काफ़ी लोग जो है मेरे वीडियो पर कमेंट कर रहे हैं कि सर मेरा एज अभी तक नहीं हुआ है, कुछ उपाय कर दीजिए। तो मैं आपको इस वीडियो में जो है इसी चीज़ को लेकर बताने वाला हूँ। देखिए इसमें जो है आपका क्वालिफिकेशन, आपका यानी कि शैक्षणिक योग्यता कितना मांगा गया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टेंथ पास, ठीक है, आपका जिसमें मैट्रिक पास होना चाहिए, या फिर आप लोग यहाँ देख सकते हैं और में, या फिर आपका अपीयरिंग। अपीयरिंग का मतलब है अगर आप लोग 2023 में मैट्रिक दिए हुए हैं, आपका रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है, तो भी आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। कम से कम आपका जो है टेंथ पास होना चाहिए। अगर आप टेंथ पास नहीं भी किए हैं तो अगर आप 2023 में एग्जाम दिए हैं मैट्रिक का, तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लेकिन इसमें आपका शर्त ये है कि जब आपका काउंसलिंग होता है, जब आपका काउंसलिंग होगा तब तक जो है आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, क्योंकि काउंसलिंग के बाद जो है आपको रिजल्ट को कॉलेजों में सबमिट करना पड़ता है, ठीक है। ये चीज़ होगी आपका क्लियर। आप सभी लोग जितने भी स्टूडेंट 2023 में एग्जाम दिए मैट्रिक का, वो लोग भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर एज लिमिट। इसमें जो है आपका एज लिमिट कितना होना चाहिए। देखिए दोस्तों, इसमें जो है मेरे वीडियो पे, पिछले वीडियो पे जो एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर मेरा एज जो है अभी तक नहीं हुआ है, कैसे फॉर्म को भरा जाएगा। इसमें जो है मैं आपको बता दूं कि इसमें जो है एज लिमिट नहीं रखा गया है।
इसमें जो है एज लिमिट नहीं रखा गया है। यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल रहा होगा कि सत्रह साल, यहाँ पर हमने लिख दिया है सत्रह साल। ये सिर्फ उन्हीं के लिए है जो माइनिंग इंजीनियरिंग ट्रेड को चुनना चाहते हैं, ठीक है। माइनिंग इंजीनियरिंग का जो ट्रेड होता है इसके लिए सिर्फ और सिर्फ न्यूनतम यानी कि मिनिमम एज रिक्वायरमेंट जो है सत्रह साल है। और बाकी अदर ट्रेड जितने भी होते हैं जैसे कि fitter, electrical, mechanical engineer, engineer, ये सब चीज़ के लिए जो है आपका एज रिक्वायरमेंट नहीं है। मिनिमम या फिर मैक्सिमम एज आपका कितना भी हो सकता है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी जो है आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जैसे कि कई लोग जो है माइनिंग इंजीनियरिंग को करना चाहते हैं, उसका जो है सत्रह साल हो जाना चाहिए। अगर आपका सत्रह साल नहीं हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, आप जो है माइनिंग इंजीनियरिंग को छोड़ दीजिए, कुछ और ट्रेड ले लीजिएगा, कोई इसमें कोई दिक्कत नहीं। आप फिर भी जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और वैसे भी अभी आप लोग फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं तो आपको जो है माइनिंग ट्रेड लीजिएगा या फिर इलेक्ट्रिकल लीजिएगा, वो आपको अभी चॉइस करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। आप लोग जो है अभी सिर्फ फॉर्म को अप्लाई करते हैं, इसके बाद आपका एग्जाम होगा, फिर आपका काउंसलिंग होता है, तब जाके काउंसलिंग में आपको सिलेक्ट करना होता है कि कौन सा ट्रेड आप लीजिएगा। अभी आपको कौन सा ट्रेड लेना है वो आपको सिलेक्ट करना नहीं है, आपको सिंपली सिर्फ फॉर्म को भर देना है। लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखना चाहिए कि आप जो है माइनिंग इंजीनियरिंग को तभी लीजिएगा जब आपका मिनिमम एज सत्रह साल हो गया होगा, ठीक है। तो मैंने सारी चीज़ें बता दिया है और उम्मीद करता हूँ कि आपका जो है सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। और अगर, और अगर आपको अब भी कोई डाउट हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको जो है इस डाउट के लिए ही इस वीडियो को जो है बनाया हूँ। और ये जो है आपका लास्ट डेट दस अप्रैल तक है, यानी कि और लगभग और दो दिन शेष बचा हुआ। तो जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक इस फॉर्म को फिलअप नहीं किया है, आप लोग जल्द से जल्द इस फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।